विक्रम सैनी आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी, विक्रम जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, सर नमस्कार।
हाँ जी, हाँ जी, नमस्कार। जी, बताएँ।
मैंने आपके 10 दिन पहले वाली वीडियो के बारे में कमेंट किया था कि मैंने भी पढ़ा है कहीं कि अशोक ने अपने 99 भाइयों को वध कर दिया था और 30 को छे- छोड़ दिया था। तो इस बारे में मैं दिखा सकता हूँ सर आपको ये अ, ये बुक है जी उपेंद्र सिंह की और इसमें पाषाण काल से 12वीं शताब्दी तक का इतिहास बताया गया है।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
तो इसमें सर इन्होंने डिस्क्रिप्शन दिया है कि दीपवंश और महावंश दोनों में अशोक द्वारा अपने 99 भाइयों का वध करने का उल्लेख किया है।
ओके।
बस यही एक लाइन।
महा महावंश और देववंश ना? हुँ, महावंश और देववंश में उन्होंने हुँ, हुँ, हुँ।
उम, अ, दीपवंश, हाँ जी। हाँ जी, हाँ।
दीपवंश से भी पुराना महावंश है।
जी, अच्छा जी।
तो वहाँ पे एक बात आपको समझनी पड़ेगी, महावंश में, कि वो किताब जो है ना उसमें श्रीलंका की किताब है, भारत की किताब नहीं है, पहली बात।
तो
और दूसरी बात कि वो किताब में छठी सदी के राजाओं का भी ज़िक्र है, 6th century Sri Lanka के।
ठीक। जी। हाँ, हाँ, ठीक है। जी, जी, मैं समझता हूँ सर, एडी और बीसी।
हाँ, यानी हुँ, यानी वो किताब कम से कम buddha के 1000 साल बाद ही कभी लिखी गई है। समझ रहे हैं मेरी बात को?
ठीक है सर।
buddha के 1000 साल बाद।
ठीक है, ठीक है, ठीक।
अच्छा, उसी किताब में लिखा गया है एनलाइटमेंट की जो बात लिखी है, तो वो 3 बार buddha जो है अपने परिनिर्वाण से पहले एनलाइटमेंट के बाद 3 बार श्रीलंका गए हैं, ये भी बात उसमें लिखा है।
अच्छा।
समझ रहे हैं? महावंश में।
तो चलो अ, अच्छा जी, आप हम पूरी-पूरी बात बता दीजिए इसके बारे में कि ये क्यों इस प्रकार की बात लिखी गई है इसमें?
हाँ, मैं बता रहा हूँ, उपेंद्र सिंह जो हैं, जो भूतपूर्व प्रधानमंत्री थे, उनकी बेटी है ना? उनकी बेटी हैं, उपेंद्र सिंह।
अ, सर मैं इनके बारे में मैं नहीं जानता। हाँ जी, उपेंद्र सिंह को, लेकिन इन्होंने बिल्कुल ही निरपेक्ष तरीके से मेरे ख़्याल से लिखा है जिन्होंने जो सही है वो सही को सही लिखा है और गलत को गलत लिखा है।
हाँ, हाँ, हैं। नहीं, नहीं। न- नहीं, नहीं, सही को सही, गलत को गलत बात नहीं है।
अच्छा।
सवाल है कि आपके सोर्स क्या हैं?
अच्छा।
आप किस माध्यम से लिख रहे हैं? समझ रहे हैं ना? आपका माध्यम क्या है?
अ
Samrat Asok जो हैं, उनके अगर हज़ार साल बाद भी कोई किताब लिखी जाए, हालाँकि वो किताब कंपाइल की गई है अंग्रेज़ों के समय में, उसकी पुरानी पांडुलिपि नहीं अवेलेबल है, उस किताब की।
ठीक।
उस किताब को अंग्रेज़ों के समय में कंपाइल किया गया।
ठीक है सर, ठीक।
कंपाइल करने के बाद से आनंद भदंत कौशल्यायन को दिया गया कि आप इसका अनुवाद कर दीजिए। आनंद भदंत कौशल्यायन ने उसका अनुवाद किया, अनुवाद करने के बाद से वो किताब, वो अनुवाद 10 साल तक नागरी प्रचारिणी सभा के पास पड़ा रहा, वो उसको पब्लिश्ड नहीं कर रही थी। 10 साल तक पड़ा रहा, फिर उसको पब्लिश्ड किया गया, तब वो अस्तित्व में आई किताब।
अच्छा, ठीक।
और उस किताब में जिन्होंने अनुवाद किया, उनका खुद कहना था कि इस किताब में लिखी हुई बात जो है, वो सारा ऐतिहासिक रूप से सही नहीं है।
तो
ऐसा लगता है कि जिस भिक्षु ने श्रीलंका के जिस भिक्षु ने कंपाइल किया है, उसको कुछ-कुछ बातें पता थीं, हिस्टोरिकल कुछ बातें पता थीं, लेकिन उसने क्या किया कि कुछ-कुछ अपनी कल्पना का भी सहारा लेकर इसमें डाल के लिख दिया।
अच्छा।
मतलब कहने का मतलब कि किसी बंदे को कहा जाए कि आप इनके बारे में लिखिए। अब वो बंदा के पास रिसोर्स की कमी है, जानकारी की कमी है, कहीं से पूछा किसी और भिक्षु से कि अच्छा आप बताइए Samrat Asok के बारे में क्या-क्या बातें हैं, अच्छा बुद्ध के बारे में, तो उसने कहीं-कहीं से जो-जो रिसोर्सेज़ थे उसके हिसाब से जोड़-तोड़ के उसने अपना लिख दिया। अब लोग क्या समझ रहे हैं कि वो सही हिस्टोरिक बात है। अब बताइए buddha 3 बार जो है ए, हाँ, 3 बार जो है उस किताब में लिखा है कि एनलाइटनमेंट और परिनिर्वाण के पहले buddha 3 बार गए थे श्रीलंका और श्रीलंका में जब गए तो उनके पैर पड़े, वहाँ का एक पर्वत है उसपे और वो पैर जो है आज भी है।
ठीक ठीक है सर, ये सिर्फ़ एक एक
उसी पैर को buddha का पद कहा जाता है। मुस्लिम जब बाद में गया तो देखा तो कह रहा है कि अरे ये तो हमारा अ, एडम का पद है, हमारे एडम आए हुए हैं, आदम आदम आए हुए हैं।
ठीक ठीक है सर, ठीक। हाँ जी, हाँ।
और ब्रा ब्राह्मण जब वहाँ गया तो उसने क्या कहा उस पद को, अरे ये हमारा विष्णु पद है, विष्णु जी का पद है।
ठीक है, ठीक।
तो कहने का मतलब ये है कि उस किताब की हर एक बात को जब तक आप वेरीफाई ना कर लो, तब तक आप कैसे मान सकते हैं? अब उसने मान लीजिए कि उसने लिख दिया कि Samrat Asok ने 99 भाइयों की हत्या की, लिख दिया।
ठीक।
अब उसका कोई भी एविडेंस आप वेरीफाई कर सकते हैं लेखक का?
ठीक है।
या आप आप इस चीज़ का वेरीफाई कर सकते हैं कि उसने लिख दिया कि buddha 3 बार जो है श्रीलंका गए थे। अगर ये बात गलत हो जाती है, ये बात तो सीधे-सीधे गलत हो रही है ना?
हुँ।
उसी तरह से Samrat Asok के जब हम इंस्क्रिप्शन देखते हैं, तो हम ये देखते हैं कि उनका जो भाई था उसको वो बुलाए अपने नगर में। उनका एक इंस्क्रिप्शन कहता है कि अपने भाई के परिवारों के लिए शहर नगर में कई सारे घर बनवा दिए थे कि आप लोग यहाँ रहोगे। अपने भाई को कहते हैं कि आ जाइए, फाहियान और इत्सिंग ने लिखा है और ह्वेन सॉन्ग ने कि अपने भाई को बुलाते हैं, भाई नहीं आता है तो उसके लिए एक पहाड़, कृत्रिम पहाड़ बनवा देते हैं और आज भी वो पहाड़ अवेलेबल है।
हाँ। ये सर आप अ, उम
वो पहाड़ आज भी अवेलेबल है। वो पहाड़ आज भी अवेलेबल है जिसमें इंस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, जिसमें अपने भाई को कहते हैं भाई आप कहाँ उधर रहोगे, आप आके राज्य में रहो, हमारे पास ही रहो।
ठीक है।
इससे तो ये पता चलता है कि राजा बनने के बाद भी उनके भाई ज़िंदा था। इससे ये पता चलता है कि राजा बनने के बाद से उनने अपने भाइयों के 1 मिनट, उन्होंने अपने भाई के परिवारों के लिए कई सारे घर बनाए।
अ
तो इंस्क्रिप्शन इस बात का हवाला देते हैं कि राजा बनने के बाद भी उनके भाई, उनके परिवार ज़िंदा थे। लेकिन वो जो किताब लिख रहा है उसके हिसाब से कहीं वेरीफाई ही नहीं होता। जैसे बुद्ध का कहीं नहीं वेरीफाई हो रहा कि 3 बार वहाँ गए थे।
ठीक है सर।
हाँ, बोलिए।
ठीक है, ठीक है। आगे सर अशोकवदान की एक दूसरी कथा का अ, भी है इस इसी बुक में नेक्स्ट पेज पे 355 पे।
हुँ, हुँ।
इसमें बताता है कि अशोक अ, अपनी कुरूपता के कारण अपने पिता बिंदुसार का प्रिय नहीं था।
ओके।
अशोक ने बिंदुसार द्वारा चयनित उत्तराधिकारी को अपदस्थ कर शासन की बागडोर सँभाल ली।
ठीक है, मैं अशोकावदान खोल देता हूँ।
उत्तराधिकारी को जलते कोयले
मैं अशोकावदान ही खोल देता हूँ।
और ठीक है, अच्छा जी।
हम लोग चेक कर लेते हैं ना।
अ, आगे मैं बोलता रहूँ सर इतनी?
अशोकावदान जो है उसी में चेक कर लेते हैं। हाँ, आप बोल दीजिए।
ये है अशोकावदान।
हाँ जी, उस आगे लिखा है जी, आगे लिखा है अपने क्रूर स्वभाव और नृशंस व्यवहार के कारण उसने चंड चंडाशोक की उपाधि प्राप्त कर ली। किसने? अशोक ने जी, ठीक है जी। सत्ता में आने के बाद उसने मंत्रियों की विश्वसनीयता की परीक्षा ली, उनमें से 500 की हत्या करवा दी। अशोक के बारे में है जी ये। एक बार राजप्रसाद को अंतःपुर की किसी स्त्री के व्यवहार से अशोक ने समय को अपमानित महसूस किया। उसने प्रतिरोध में वहां की सभी स्त्रियों को जिंदा जलवा दिया। यातनाएं उसे उसने एक नरक का निर्माण भी करवाया था और इसके बारे में ये जो है जॉन जंग जो 7वीं सदी में भारत आया था जी, जो चीन से, उसने भी यातना स्थल की चर्चा भी की है। इसमें इस प्रकार की लिखा हुआ है सर।
देखें, जो ये हवाला दे रहे हैं, जब आप वेन सॉन्ग का पढ़ेंगे तो उसमें जो नाम आया है वो कई नाम आए हैं। जैसे आपने चंड अशोक का नाम बताया, ठीक है?
अ, चंड ये है चंडाशोक, हाँ जी, हाँ जी, चंडाशोक की उपाधि।
तो ये हाँ, चंडाशोक। तो जो आप कह रहे हैं ना चंड अशोक की, लेकिन ये कहानी के माध्यम से है। आप कह रहे थे ना कि हेल का निर्माण किया, इतने लोगों को मार दिया, इस औरत को मार दिया, कुरूप का मार दिया। वो इस तरह से नहीं है कि कुरूप था, कुरूप की बात नहीं है।
हाँ।
देखें अशोका बर्थ यहाँ पे आ गया, ये अशोका बर्थ है और अशोका बर्थ के बाद से वो मैं दिखाता हूँ आपको अशोका। हाँ बोलिए, आप बोलिए, कुछ बोलना चाहते हैं?
बस यही कि इसमें अशोकावदान में कथा के बारे में बात की गई है जी, बस यही यही है जी बस। मतलब अशोक के बारे में भी इन्होंने अलग-अलग डिस्क्रिप्शन बोलिए।
इसमें कहने का म- देखें, इसमें क्या लिखा है आप सुन लेंगे ना तो आप कहेंगे कि आप जो पढ़ रहे हैं उन्होंने जो हवाला दिया है वो सही नहीं है। इसमें अशोकावदान में लिखा है कि ये हेल का निर्माण करता है और एक दूसरा एक लड़का था, वो क्या करता था, इतना गुस्सैल था कि वो किसी को मार देता था, काट देता था।
ये ये
तो Samrat Asok जब उसको देखें उस बच्चे को, तो उस बच्चा को पकड़ के लाएं और एक हेल का निर्माण किए कि ये जो है ये काम करता है तो ये अनजाने न जाने किसी भी सही आदमी को मार देता है, तो इससे बढ़िया इसको हम ऐसी जगह रखते हैं जो सिर्फ अपराधियों को मारे। तो हेल का निर्माण करते हैं और बोलते हैं इस गेट से भीतर जो जाएगा उसको तुम मार देना। गलती से एक वो था व्यापारी था, वो गलती से घूमते घामते उधर को चला गया, नाव से आया था। अब क्या हुआ कि जब वो उधर से अंदर चला गया तो क्या हुआ कि जब Samrat Asok को पता चला कि उसको भी पकड़ के अंदर रखा हुआ है, उसको भी मारने के फिराक में है, और वो पता चला कि वो तो भिक्षु है, तो उसने अपने जादू से इसको कुछ देर तक फंसाए रखा, जो उसको मारने वाला था लड़का।
ठीक।
फिर Samrat Asok भीतर गए, भीतर गए तो उसने कहा, उस हत्या करने वाला था, कहा कि हम तो इसको मारेंगे, ये तो आपकी आज्ञा है कि जो एक बार इंटर कर जाए उसको हम मारेंगे।
अच्छा।
चंडाशोक दरअसल उसको कहते थे, जो बचवा था उसको, वो किसी को भी मार डालता था। तो वो कहा कि आप भी आ गए हैं तो अब आपको भी मैं मारूंगा। तो Samrat Asok ने कहा कि ठीक है, मैं आ गया हूँ, तुम मुझे मारोगे, लेकिन एक बताओ मुझसे पहले तुम कैसे आए हो यहाँ पे? तो कह रहा है कि हाँ, आपसे पहले तो हम आए हैं। तो कह रहा है तो इसके इसका मतलब कि पहले तुम्हारी हत्या होगी। तो Samrat Asok ने उसको मार दिया, उस हेल को नष्ट करवा दिया कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, नहीं तो इस तरह के गलत काम भी हो सकते हैं। आप पूरा ध्यान से पढ़िएगा तो आपको फिर पता चलेगा कि Samrat Asok जो है 84,000 स्तूपों की रचना भी करवाते हैं। इसमें ये कहीं भी नहीं मेंशन आया है अशोकावदान में कि वो जो है कुरूप थे इसलिए नहीं पसंद करता था, या फिर वो चंड अशोक थे, हत्या कर देते थे।
अ, ठीक।
इवन उन्होंने हेल को बंद भी इसीलिए करवाया जब उनको लगा कि गलत लोगों को मारा जा रहा है इसमें तो।
तो ये सर मैं मैं जैसे मैंने अल-बरूनी अ, का जो वृतांत था यानी कि वो भी पढ़ा है जी और 1-2 बुक और इतिहास से संबंधित पढ़ी हैं। तो क्या आधार माने सर इन बातों का कि कैसे पुष्टि करें कि ये सही बुक सही बता रही है या नहीं बता रही है? इसको अ, मतलब मैं पढ़ के आगे किसी को बताऊँ तो वो सही होगा या गलत होगा? इसका कैसे निष्कर्ष निकले?
देखें देखें Samrat Asok को हम लोग कैसे जानते हैं? Samrat Asok के बारे में भारत के लोगों ने लिखा? नहीं, ब्राह्मण ने इनको कूट-कूट के गाली दी, शूद्र बताया, इनके इंस्क्रिप्शन में क्या लिखा है सब खत्म कर दिया।
जी।
अभी देखिए एक ब्राह्मण आया था, बोल रहा था कि Samrat Asok उसके ब्राह्मण के बारे में लिखते थे।
हाँ।
हमने पूछा था ब्राह्मण ने भी तो लिखा होगा, तो भाग गया वो।
जी, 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 मैंने
तो ये देखें यहाँ पे ये लिखे हैं द 84,000 स्तूपाज, 84,000 स्तूप बनाया था, इसका भी जिक्र है इसी किताब में।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
सम्राट अशोक जो हैं उनको इस तरह से दिखाता है buddhism अपनी किताब में कि ये वो व्यक्ति थे, ये एक ऐसे राजा थे जो शुरू में थोड़ा-सा हिंसक थे और फिर बाद में buddhism का सानिध्य मिलते-मिलते ये बड़े अच्छे हो गए, बहुत बढ़िया हो गए, 84,000 स्तूप बना दिए।
ठीक है जी। हाँ जी।
इनको मतलब वैसे दिखाया है कि अच्छे होते गए। जैसे फ़िल्में बनती हैं ना, फ़िल्मों में जो प्रोसीजर तैयार किया जाता है कि देखो लड़का बहुत डरपोक था, भयंकर, कोई कुछ बोल के चला जाता था, मार देता था, बहुत कायर टाइप का था, लेकिन बाद में बहुत बोल्ड योद्धा बन के निकला।
हाँ जी, हाँ जी। जी, जी। हाँ। जी।
तो उसी तरह से Samrat Asok को इसमें चित्रित किया गया है।
जी, जी।
ये कोई गारंटी नहीं देता है कि ये किताब जो है पूरा हिस्टोरिकल ऐज़ it is सही है। समझ रहे हैं ना?
हाँ, उपेंद्र सिंह ने तो खुद इस बुक में हाँ, ये लिख भी रखा है इन्होंने इसके बारे में कि अ, हमारे द्वारा जो दी जानकारी है ये बिल्कुल संतुष्टजनक नहीं है और आपक- आप इसको एविडेंस मान के कहीं भी प्रस्तुत ना करें।
ये इसकी गारंटी नहीं देता। हाँ।
ये लिख भी रखा है इन्होंने पहले ही।
हाँ, लिख लिख रखा है लिख रखा है।
हाँ।
देखें, वो जानते हैं सच्चाई ना, क्योंकि जब पूरा किताब पढ़ेंगे तो आपको खुद आइडिया लग जाएगा कि इसमें की सारी बातें जो हैं हम नहीं एक्सेप्ट कर सकते हैं।
जी। हाँ।
कुछ बातें हिस्टोरिकल पर्पज़ से सही हो सकती हैं, लेकिन कुछ जो है कथाकारों की, कहानीकार की अपनी रचना हो सकती है।
जी।
पुरानी घटनाएँ जब भी कोई बाद में कंपाइल करता है तो अपनी कल्पना भी जोड़ता है ना उसमें। तो ये कहीं से भी वो नहीं होता है, प्रमाणित नहीं होता है।
तो
अब Samrat Asok को आपको ये तो बात पता होगा कि जेम्स प्रिंसेप ने जब शिलालेख खोज लिया था तो ब्राह्मणों ने नहीं बताया कि मौर्यंस का अभिलेख है। ब्राह्मण तो भीम की कथा प्रचारित किया ना।
जी, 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 जी। वो कुछ भी नहीं बता पाए उसके बारे में।
हाँ, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। वो तो भीम की गदा बता रहे थे उसको, हाँ।
ब्राह्मण ने तो भीम की गदा बताया। हाँ, इससे यही पता चलता है ना कि Samrat Asok को जेम्स प्रिंसेप तक कोई नहीं जानता था।
जी सर। ये अभी के 30-40 सालों में जानना शुरू किया है जी इन्होंने तो स- ज- जहाँ जितना हो सका हाँ जी, हाँ जी।
और फिर इनको उ- 1900
अ, जितना कितना हो सका दबाने की कोशिश की है जी।
1915 में। 1915 में शिलालेख मिला था, 1905 से 15 के बीच में एक शिलालेख मिला था, मास्की का अभिलेख मिला था।
जी। हाँ जी।
उसमें इनका नाम था Samrat Asok का, राया अशोक।
जी, जी।
उससे पता चला कि इनका नाम राया अशोक है, नहीं तो उसके पहले ये हर जगह देवानप्रिय पियदसी लिखवाते थे।
जी। हाँ, पियदसी अ, देवों के प्रिय।
हुँ, हुँ।
सर मैंने चलो आपका लाइव लिया मेरे को। मैं आपको बता दूँ सर मैंने आपकी वीडियो लगभग ढाई साल पहले देखी थी।
हुँ, हुँ।
तो किसी टॉपिक के बारे में देखी थी सर।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैं मैं भी इसी इन्हीं चीज़ों के बारे में थोड़ा मेरे मन में डाउट रहता था शुरू से ही बचपन से। तो जब मैंने यूट्यूब पे आपकी वीडियो देखी तो मैं बड़ा प्रभावित हुआ सर इसके बारे में। मैंने रात में लगभग 2 ढाई बजे वीडियो देखी है आपकी। आप उसमें कहीं अल-बरूनी के बारे में ज़िक्र कर रहे थे। तो जैसे ही उसके बाद से मैंने पढ़ना शुरू किया तो सर अभी मेरे को ढाई साल हो गए हैं इस इन बातों के बारे में पढ़ते हुए जी, इतिहास के बारे में अपने देश का।
हुँ।
तो मुझे अभी भी ऐसा लगता है सर कि आपसे मैं अभी भी 10 साल पीछे हूँ और जैसे-जैसे मैं पढ़ता गया अब मैं बिल्कुल नास्तिक भी बन चुका हूँ जी।
हुँ, हुँ।
क्योंकि जैसे-जैसे पता लगा कि ब्राह्मण ये हिंदू धर्म कि जिसके लिए हम दूसरों से लड़ाई भी कर लेते थे कई बार कि हम हिंदू हैं हिंदू हैं। अब पता लगा कि वो तो दरअसल ब्राह्मण धर्म है, हमारा हिंदू तो कुछ भी नहीं है।
हुँ, हुँ।
तो मैं आपको इस चीज़ के लिए बड़ा धन्यवाद करता हूँ सर।
हुँ।
मैं चाहता हूँ कि समाज में आप जैसे 2-4 चैनल और भी होने चाहिए जो लोगों को इस बारे में मोटिवेट कर सकें। मैं भी थोड़ा बहुत फेसबुक वगैरह पर छोटी-छोटी वीडियो बनाई मैंने 1-2 इस बारे में, तो पहले मैं सोचता था कि मैं एक आदमी को भी इस बारे में जागरूक नहीं कर पाऊँगा।
हुँ।
पर लेकिन जैसे ही मैंने एक वीडियो डाली, तो कुरुक्षेत्र में मैंने सारे जो म्यूज़ियम थे अ, जो पुरातात्विक विभाग थे, स्थल थे, उनमें सभी की वीडियो मैंने शूट की तो अ, मैंने उनसे क्वेश्चन भी किया कि जो महाभारत का युद्ध हुआ उसके मेरे को सबूत दिखाओ जी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो स- कृषि श्री कृष्ण का संग्रहालय भी था वहाँ अ, तो उसमें कृष्ण संग्रहालय में सिंधु सभ्यता से जुड़ी हुई सभी बातें थी लेकिन अ, जो महाभारत का युद्ध का कोई भी एविडेंस वहाँ अवेलेबल नहीं है।
हुँ, हुँ।
जबकि कुरुक्षेत्र का नाम तो मैंने मैं अल-बरूनी के उसमें पढ़ा जी, तो थानेश्वर या स्थानेश्वर नाम था इसका पहले तो कुरुक्षेत्र नाम तो इसको कभी था ही नहीं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, थानेश्वर।
हाँ जी, तो
थानेश्वर का स्तूप थानेश्वर का स्तूप का ज़िक्र किया है फाह्यान ने, ह्वेनसांग ने।
हाँ, हाँ। जी, जी। जो जो कि मिला नहीं है यहाँ कुरुक्षेत्र में अभी तक वो।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो
नहीं, नहीं मिल गया है मिल गया है मिल गया है।
मिल गया सर? अच्छा जी।
हाँ जी, उस पर वीडियो भी बनी है।
अ
कई सारे लड़के जाके वहाँ पे बहुत बढ़िया वीडियो बना के वो किए हैं।
अच्छा जी, तो मैं भी चलो बनाता हूँ इसके बाद।
थानेश्वर जो है थान हाँ जी, हाँ जी।
तो सर जब मैंने अपनी ये वीडियो मैंने फेसबुक पे डाली ना तो मैंने ऐसा लगा कि जहाँ मैं एक आदमी को भी सोच रहा था कि मैं नहीं बदल पाऊँगा। अब मेरे रिश्तेदार में ही और आस-पास के म- 10-20 लोग ऐसे मिले हैं जो छिपे बैठे थे और वो आके मेरे को बोले यार तूने काम ठीक किया है। आप जैसे की ज़रूरत है देश को ये वग़ैरह-वग़ैरह।
हुँ।
तो मैं मानता हूँ सर मैं आपसे शुरू हुआ था और आगे हमारे यहाँ से पिछले सांसद भी रह चुके हैं जी, राजकुमार सैनी जी हैं जो, उनसे भी मोटिवेट होके मैंने ये काम शुरू किया था।
हुँ। ओके।
तो आज आपने हाँ जी, वीडियो मेरी ली, मेरे को लाइव लिया इस बारे में।
बहुत बढ़िया। हुँ, हुँ।
तो आपका बड़ा धन्यवाद सर और आप ये काम कर रहे हैं, बहुत आपका आभारी हैं हम लोग। धन्यवाद।
हुँ, हुँ। जी, जी, एक पॉइंट मैं आपको और ऐड करूँगा। देखें, जो buddha हैं वो कलाम सूत्र की बात करते हैं।
जी।
वो कहते हैं कि किसी भी चीज़ को, किसी भी पारंपरिक चीज़ को या कोई भी चीज़ जो है उसको आँख मूंद के मानना नहीं है, बल्कि हम लोगों को तर्क, बुद्धि, विवेक पर देखकर तब आगे बढ़ना है।
हाँ जी, हाँ। बिल्कुल।
अभी क्या हुआ है कि जो इतिहास यहाँ पे लिख दिया गया है, जो भी इतिहास लिख दिया गया है, उसमें हर एक जगह एक मूलभूत गलती की गई है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जैसे भारत में इत्सिंग आता है अ, वेन सॉन्ग आता है, उन्हीं रास्तों से होके गए थे।
जी।
तो उन रास्तों के बारे में ज़िक्र किया उन लोगों ने कि वहाँ पे उनको ये स्तूप मिला, ये संघाराम मिले, लेकिन इतिहासकारों ने क्या किया है कि उसको कुरुक्षेत्र और महाभारत की लड़ाई हुई, ये प्रचारित किया। अब बताएँ कि एक 5वीं सदी में बंदा आया, एक बंदा 7वीं सदी में गया, अगर वहाँ पे महाभारत हुई थी तो उसको भी तो महाभारत की जानकारी होती कि यहाँ के लोग जो हैं, यहाँ कृष्ण कैसे जाना जाता है, महाभारत के नाम से जाना जाता है, ये जाना जाता है वो।
ठीक। हाँ। बिल्कुल, बिल- बिल्कुल सर।
उनको उनको इसकी कोई जानकारी नहीं, उनको संघाराम दिख रहे हैं, उनको बौद्ध विहार। अब सोचिए यानी कि कृष्ण की रचना उन लोगों के भी बाद में की गई है और इतिहासकारों ने क्या किया कि अपना प्रभुत्व दिखाने के लिए अपने धर्म का प्रचार कर दिया और जो एक्चुअल था उसको बताना नहीं है, बाकियों को कह दो hindu हैं। hindu रहेगा तो जो-जो करेंगे वो वो पीछे भागते रहेगा, अपना भूल जाएगा और उसकी प्रॉपर्टी हजमा लो। मतलब एक बच्चा है, उसकी 100 करोड़ की प्रॉपर्टी है।
मैंने
अब कोई दूसरा बंदा आया और उसने क्या कहा कि भाई देखो ह- ये जो है ना आपके पूर्वज के पूर्वज जो है ना, वो हमारे ही बात कर रहे थे और सब चीज़ हमारे ही लेके कह गए थे, अपना जोड़ ले।
जी। अ, हाँ जी।
अब वो जिस जिस बंदे की प्रॉपर्टी है, वो भूल गया कि अब हमारी प्रॉपर्टी है। कह रहा है कि अच्छा आप ही तो वारिस थे, आप ही के पीछे खुश है, आप इन्हीं के साथ अब वो हथिया के बैठ गया है।
<chuckles> जी सर, जी सर।
कितनी आसानी से ज़मीनों का घोटाला हो गया धर्म स्थल के नाम पे।
अच्छा इ-
हाँ, बोलिए, बोलिए।
इसमें मैं मानता हूँ सर मूल शंकर त्रिवेदी जो यानी कि ये आर्य समाज की स्थापना जिन्होंने की अ, क्या नाम बोलते हैं उनको?
दयानंद सरस्वती।
दयानंद सरस्वती। इस इन्होंने भी मेरे ख़्याल से ब्राह्मण धर्म की जो पिछली की कुरीतियाँ थी, जो वेदों में जो बातें थी, उन स- चीज़ों को मतलब हटाया और नया तरीके से मैं मानता हूँ सर कि हिंदू जो शब्द है, वैसे तो उन्होंने कहा कि ये उम, गाली के समान है, मुसलमान लोग हमें गाली की तरह प्रयोग करते हैं।
हुँ, हुँ।
पर मैं मानता हूँ कि आर्य समाजी जो हमसे लड़ते हैं ना, इन बातों के बारे में, उनको भी इस बारे में सही जानकारी नहीं है कि मूलशंकर त्रिवेदी ने ही इ इन इस चीज़ को अ, रिफ्रेश किया है मतलब कि।
जी, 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 जी। देखें, आर्य समाज जो है ना 2 धड़ों में बँट गया है। एक थे कुछ समय पहले उनकी मृत्यु हो गई है। एक आर्य समाजी थे, तो वो क्या करते थे ना कि वो वेद को मानते थे लेकिन वेद की कहीं चर्चा नहीं करते थे। वो चर्चा क्या करते थे कि देखो ये मूर्ति पूजा हो रहा है, ये गलत है। देखो ये शिवलिंग पूजा हो रहा है, ये जो तुम लोग कहते हो शिवलिंग बन जाता है, ये गलत है। वो पोल खोलते थे दरअसल।
अच्छा।
तो आर्य समाज
ए, ये मूलशंकर से अलग थे कोई?
उ- उनके बाद के हैं, मतलब अभी कुछ साल हुआ, अभी ए- 2-3 साल हुआ मेरे ख़्याल से मरे हुए उनको, 2-3-4 साल हुआ यही।
अ अ, अच्छा जी।
तो वो जो व्यक्ति थे आर्य समाजी, वो एक ऐसे व्यक्ति थे कि जिसको कोई नास्तिक भी देखेगा, कोई आस्तिक भी देखेगा, कोई भी देखेगा, उसको थोड़ा वो सही लगेंगे कि हाँ, चलो ये बंदा सही बात तो कम से कम कर रहा है। तो उनको क्या किया आर्य समाज ने उनको अलग कर दिया, दो फाड़ हो गया। और दूसरा जो आर्य समाजी था वो प्रॉपर ब्राह्मणवादी, समझ रहे हैं ना? कि मतलब हाँ, राम भी सही है, कृष्ण भी सही है, तुम मूर्ति पूजा करो, ये करो, हिंदू तो होना चाहिए, वो पूरा झंडा लेके चलने लगा।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल- बिल- बिल्कुल।
तो अब यहाँ से क्या हुआ है कि जब वो मर गए तो फिर उनका अब कोई ब्रांच या उनके लोग कोई बचे नहीं और पूरा आर्य समाज जो है ब्राह्मणवाद की बी टीम बन के उनकी ही काम करा। वो तो ख़ैर शुरू से ही बी टीम था, अब तो प्रॉपर बन गया है, वही बन गया है एक तरह से।
सही बात है सर। चलो अब मेरे साथ बातचीत बहुत हो गई है, धन्यवाद। फिर मिलते हैं किसी वीडियो में। बहुत-बहुत धन्यवाद, आप लगे रहिए इस काम में।
हाँ जी, हाँ जी।
जी, ओके सर, thank.
हुँ, हुँ। Okay. हुँ, हुँ। चलें, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे देव कुमार प्रिंसिपल जी भी आए हैं। हाँ जी, देव जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
नमस्ते सर जी।
हाँ, हाँ, नमस्ते।
वो वो सर एक विक्रम सैनी आए थे, जब मैं जुड़ना चाहता था, थोड़ी देरी हो गई, कोई बात नहीं।
जी, बताइए। ओके। हुँ, हुँ।
विक्र- विक्रम सैनी जी का सवाल था कि अशोकावदान में Samrat Asok को कुरूप बताया गया।
हुँ, हुँ।
तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि अशोकावदान पुस्तक के माध्यम से Samrat Asok का चरित्र हनन जितना किया गया है किसी और पुस्तक से नहीं किया गया। तो ये बहुत ही बकवास किताब है।
हुँ, हुँ, हुँ।
दूसरी बात,
हाँ, वो मैंने उनको बता दिया ना कि उसको आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसकी क- कई चीज़ें इसकी माननी ही नहीं है। मतलब वो लिख देगा, जादू चमत्कार दिखा रहा है उसमें, कुछ बता रहा है, वैसे हवा-हवाई कुछ बोल रहा है।
जी। जी। तो विक्रम सैनी हैं या इन जैसे और जो जिज्ञासु हैं उनको ये जानना चाहिए कि ब्यूटी Lies in the eyes of beholder. सुंदरता किसी की देखने वालों की आंखों में बसती है, और कुरूप और स्वरूप ये एक माइंडसेट होता है, सिर्फ माइंडसेट होता है। यदि आपके दिमाग में किसी की छवि बैठ गई कि ये मेरी डेफिनेशन में ये सुंदर है, तो इससे इतर आपको वो कुरूप दिखाई देगा। तो कुरूप या स्वरूप कोई एब्सोल्यूट ट्रुथ तो है नहीं।
हुँ।
तो जो अशोक से नफरत करते हैं या उनका एजेंडा है वो तो उसको कुरूप कहेंगे ही कहेंगे।
एक इंस्क्रिप्शन पे उन्होंने लिखवाया था कि जो भी बौद्ध भिक्षु को तोड़ने की नहीं, नहीं, उन्होंने एक जगह लिखवाया था उन्होंने एक जगह लिखवाया ना कि जो भी कोई धम्म को तोड़ने की कोशिश करेगा भिक्षु संघ को, उसका सर मुड़ा के सफेद कपड़ा पहना के देश से निकाला कर दूंगा मैं।
हाँ, क्या एक माँ ये कहेगी कि उसका बेटा कुरूप है? क्या एक माँ ये कहेगी कि उसका बेटा कुरूप है? तो ये अशोक के चरित्र को हनन करने के लिए, उसको बदनाम करने के लिए, भारत के इतिहास को धूमिल करने के लिए, ये इन, इन बदमाशों की ये जादूगरी है, बदतमीजी है।
वही लोग। वही लोग वही लोग लिखे होंगे। <chuckles> हुँ।
ऐसे लोगों को सिरे से नकार देना चाहिए।
अच्छा अच्छा काली जी को कोई कह सकता है कि वो कुरूप हैं?
हाँ, कुरूप है। माता, माता पहली, भारत की पहली देवी हरिता देवी को कोई कहेगा कि ये कुरूप है, जिसका दरवाजे पे हम लोग मटकी बना के चित्र लटकाते हैं।
कह देगा कोई? हुँ। कुरूप है, बताइए। <chuckles> हुँ, हुँ, हुँ।
21 तारा है, उनको कहेंगे कुरूप है। उसमें काली तारा भी है, ग्रीन तारा भी है, रेड तारा भी है।
हुँ। <chuckles>
अब रही बात महावंशम की, 500 एडी में किताब लिखी गई है। जॉर्ज टर्नर ने 1837 में इंग्लिश ट्रांसलेशन किया, फिर 1908 में इंग्लिश से जर्मन में ट्रांसलेट किया गीगर ने, और फिर जर्मन से फिर इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुआ 1912 में मावेल के द्वारा।
हुँ। हुँ।
तो जो 1912 वाला एडिशन है मावेल के द्वारा ट्रांसलेटेड, वो मेरे सामने रखा है।
हुँ। हुँ।
इसमें बहुत अच्छी, और इससे इसको पढ़ने से साफ स्पष्ट होता है कि जब पाली टेक्स्ट से इंग्लिश ट्रांसलेशन करा जॉर्ज टर्नर ने या ये, तो तब तक श्रीलंका पर ब्राह्मणिकल इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। और इस किताब को लिखने समय और इस किताब को ट्रांसलेट करते समय, दोनों समय ब्राह्मणिकल सिस्टम का उसमें इंटरवेंशन था पूरा पूरा।
हुँ। जब वो बुद्ध पद को विष्णु पद प्रचारित कर सकते हैं, उसी दौरान में तो लिखा गया उसी दौरान लिखा गया वो।
तो बड़ी हाँ जी जी जी। तो इस किताब में जानकारी तो बहुत है, लेकिन आप जैसा कोई बुद्धिजीवी या हमारे जैसा कोई बुद्धिजीवी बारीकी से फिल्टर करेगा तब समझ में आ सकती है कि कौन क्या चीज इतिहास है, क्या चीज वो है।
हुँ।
जैसे मैं एक उदाहरण बताता हूँ कि बुद्ध 29 साल की उम्र में छोड़ रहे हैं घर, 29 साल पर उनकी परीक्षा होती है, तो परीक्षा होने के समय ही उनके धनुष बाण की परीक्षा होती है, धनु धनुर्विद्या की।
हुँ।
तो धनुर्विद्या की परीक्षा हुई, ये इतिहास है। बुद्ध ने धनुष उठाया, ये इतिहास है।
हुँ।
पर बुद्ध ने उस, सिद्धार्थ ने उस धनुष को उठाया जो आज तक कोई नहीं उठा पाया, ये ये कहानी है।
हुँ।
बुद्ध ने तीर चढ़ाया, ये इतिहास है। बुद्ध ने तीर छोड़ा, तीर दूर जाकर गिरा, ये इतिहास है। लेकिन तीर 50 किलोमीटर दूर जाके गिरा, ये कहानी है।
buddha का तीर गिरने से गड्ढा हुआ, ये इतिहास है, लेकिन गड्ढा इतना बड़ा हो गया कि वहाँ तालाब बन गया।
हुँ। मरुस्थल मरुस्थल बन गया, तालाब बन गया।
ता, हाँ ता, तालाब बन गया वहाँ पर और वहाँ अशोक ने जो है स्तूप बनवा दिया कि buddha के तीर गिरने से इतना बड़ा तालाब बन गया, ये कहानी है।
<chuckles> ये कहानी है। हुँ।
तो हमें कहानी को और इतिहास को अलग करने की क्षमता पैदा करनी पड़ेगी, अध्ययन करना होता है।
हुँ।
और Science Journey सर ये बता दीजिए, Science Journey सर वो बता दीजिए, जो Science Journey सर बता देंगे वही मैं मान लूँगा, ये शॉर्टकट है।
<chuckles> हुँ, हुँ।
ये बहुत ही शॉर्टकट है, इससे कुछ नहीं होता। जब तक खुद नहीं मरोगे स्वर्ग नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि खुद मेहनत करनी पड़ेगी। आपको बहुत सारी आर्कियोलॉजिकल किताबें पढ़नी पड़ेंगी।
एक एक और एक और बात है ना कि हमारा इतिहास जो है, आज भी ब्राह्मणवादियों के हाथ में है, उसके हाथ में जो कहता है कि हमारे तो हनुमान जी उड़ के अ, सूरज को खा गए थे, खाने पहुँच गए थे।
हुँ। खा गए थे।
उसको ओम से बड़े-बड़े आईएएस ऑफ़िसर Twitter हैंडल से लिखते हैं कि सूरज से ओम की ध्वनि आती है। हुँ?
जी।
अब बताइए कि ऐसे लोगों के हाथ में buddhism के स्क्रिप्चर हैं जिसमें कोई चमत्कार ही नहीं है।
जी, जी, जी।
किताब में चमत्कार पड़ा हुआ है।
हाँ।
buddha यही तो समझाया ना कि बेटा कोई चमत्कार नहीं है तब हमको फ़िल्टर करने की ज़रूरत है ना कि हमारी किताब किन लोगों के माध्यम से गुज़र रही है।
जब ज़्यादा
भई इंटरनेट भी क्या कहता है? इंटरनेट हो या डिजिटल कोई भी सिग्नल हो, वो भी तो यही कहता है कि कुछ समय बाद डेटा जो है पावर डाउन होगा और उसका जो है सिग्नल लॉस होगा तो वहाँ पे रीजनरेटर लगा देना, रिपीटर लगा देना कि सिग्नल फिर से बूस्ट अप हो जाए।
हुँ।
हम लोग ये नहीं कर रहे हैं।
जी, जी।
हम लोगों को तो करना पड़ेगा ना वो, जो डिग्रेड हुआ है उसको तो फिर से फ़िल्टर करना पड़ेगा।
जी। हुँ।
तो ये चीज़ समझनी पड़ेगी।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
अच्छा, अभी जो सज्जन आए थे उल्टी-सीधी बहस करने कि buddha का सबूत दो, तो उनको मैं ये कहना चाहता हूँ कि यदि buddha को ऐतिहासिक व्यक्ति ना मानने के उनके पास 25 कारण हैं, तो मेरे पास buddha को ऐतिहासिक व्यक्ति मानने के 100 कारण हैं।
हुँ। <chuckles> हुँ। 100 नहीं हज़ार हज़ार 10,000 हमारे पास कारण है ना।
अच्छा, नहीं, नहीं, मैं उन उनके लिए बता रहा हूँ, अगर उनके पास ना मानने के 25 कारण हैं, तो मेरे पास मानने के 50 कारण हैं और सॉलिड है।
<chuckles> हाँ, हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
100 कारण हैं, सॉलिड है और मैं सीना ठोक के उनके सामने रख दूँगा। पूरा पूरा विश्व कह रहा है कि buddha एक ऐतिहासिक व्यक्ति हैं, राम एक ऐतिहासिक व्यक्ति नहीं है।
नहीं। नहीं है। नहीं, हमने उनके सामने
तो वो किस मुँह से किस मुँह से buddha के ऊपर सवाल उठा रहा है? और इनके जो पिताजी इनके जो पिताजी हैं
हमने उनकी मंशा को सबके सामने जार- सार्वजनिक कर दिया ना इसीलिए। मंशा उनको मैंने जब ये क्वेश्चन पूछ दिया ना कि उन्हीं के पैरेलल में जैन को आप हिस्टोरिकल फ़िगर मान रहे हैं, वेद मान रहे हैं पुराना है, तो उसको जो लाया उसको हिस्टोरिकल फ़िगर मान रहे हैं, वो भी बता दीजिए। इससे उनकी मंशा ज़ाहिर हो गई ना कि इनको बाकी किसी से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ़ buddha को ये डिग्रेड करना चाहते थे। एक होता है ना कि कोई हिस्टोरिकल पर्पज़ से जानना चाहता है।
इनसे और इनसे एक सवाल हम्म, सर एक इनसे एक सवाल है, जब इनके पिताजी और माताजी विदेशों में जाते हैं तो ये क्यों कहते हैं कि मैं buddha की धरती से आया हूँ?
हुँ, हुँ। हुँ। इनके माता-पिता जी ही नहीं, पिताजी के पिताजी भी <chuckles> और माताजी भी।
वही मेरा मेरा इशारा उधर ही है, मेरा आप समझे व्यंग है ये, इशारा मेरा वही है।
<chuckles> हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
इनके जो सबसे बड़े पिताजी हैं और इनकी जो सबसे बड़ी माताजी हैं, जब वो विदेश जाती हैं तो ये क्यों कहते हैं कि हम buddha की धरती से आए हैं?
हुँ। हुँ।
buddha तो है ही नहीं।
हुँ।
इनका जो इस समय श्री राम की जो प्रतिमा बनाई है उसमें buddha क्या कर रहे हैं?
<chuckles> हाँ, क्यों डाला गया है उसमें?
इसका मतलब सीधा सीधा इसका मतलब है कि buddha के बिना तुम्हारा काम नहीं चलना, क्योंकि
और यहाँ पे ज़रा सोचिए, देव जी एक बात सोचिए, बच्चे जो हैं टुन्नी बने घूम रहे थे और क्या कर रहे थे? अ, कह रहे थे कि ये श्री राम जी हैं, राम जी हैं और तीर धनुष लेके कोई एकदम चढ़े हुए मारते हुए, कोई ऊपर कूद के मारते हुए ऐसे दिखा रहा था तीर। सब जो है तीर धनुष और जो मूर्ति बनी उसमें से सब गायब है, काहे भाई? इनका क्या होगा अब? ये तो तरह-तरह के विचित्र-विचित्र एकदम धनुधारी तीर से मारते हुए अ अ, हत्या करते हुए दिखा रहे थे, कूद रहे थे कि यही राम जी यही राम जी हैं। भाई इतना इतना बड़ा मंदिर बना उसमें काहे नहीं दिखा दिया गया तीर धनुष से पूरा मारते हुए या क्रोधित में इस तरह से करते हुए, बच्चे का रूप काहे दिखाया गया फिर? वो भी बिना जनेऊ के और बिना जनेऊ के अगर आप हाथ में धनुष पकड़ा रहे हैं तो वो भी भगवान का अपमान है इनके, क्योंकि उनके यहाँ भी यज्ञोपवीत होगा फिर धनु विद्या सीखेंगे ना। अगर यज्ञोपवीत नहीं हुआ है, जनेऊ नहीं हुआ है तो आप कैसे धनुष पकड़ा देंगे?
इनका एक प्रश्न और रहता है,
हुँ, हुँ।
इनका एक सवाल और रहता है कि आप भारतीय पंडितों की, भारतीय ब्राह्मण लेखकों की बात नहीं मानते हैं, विदेशियों की मानते हैं।
जी।
तो सीधा सीधा इसका उत्तर ये है कि जो भारतीय ब्राह्मण भारतीय पंडित हैं, इनका कभी न्यायिक चरित्र या सत्य निष्ठा रही ही नहीं, सत्य के प्रति इनकी कभी निष्ठा नहीं रही।
हुँ। <chuckles> हुँ। नहीं रही है। हुँ।
तो जब इनकी सत्य के प्रति कभी निष्ठा ही नहीं रही तो ये सत्य की खोज तक पहुंच ही नहीं सकते। जब ये सत्य की खोज तक पहुंच नहीं सकते तो ये अपनी किताबों में असत्य ही लिखेंगे ना, तो इनकी बात को असत्य को कैसे मान लिया जाएगा?
हम्म।
जो वेस्टर्न रिसर्चर हैं, कनिंघम हैं, पेपे हैं, फ्लीट हैं, ना जाने कितने हैं, तो इनका न्यायिक चरित्र आया, सत्यनिष्ठ रहे हैं, तो सत्य की खोज करने की कोशिश की तो वो चीजें निकल के आ गई।
हुँ, बिल्कुल।
और उन्होंने सत्य की खोज की तभी जान पाए कि अशोक कौन है, buddha कौन है, चंद्रगुप्त कौन है।
हुँ। हुँ।
तो हम तो विदेशी, अगर सत्य की निष्ठा है विदेशियों की, उनका न्यायिक चरित्र है, तो पूरी दुनिया उनकी बात मानेगी। अब पीसी बना, पीसी मुखर्जी हैं, प्रेमचंद मुखर्जी, इन्होंने ये तिलोरा कोट की और इसकी पूरी खुदाई करवाई और वो ब्राह्मण है, तो क्या हम उनकी बात नहीं मानते?
हुँ। हुँ, हुँ।
मानते हैं। तो जो अच्छा लिखेगा, अच्छी खोज करेगा, उसकी मानी जाएगी, जिसकी सत्यनिष्ठा होगी उसकी मानी जाएगी।
हुँ। केदार केदारनाथ पांडे ने जो लिखा केदार और बद्री यात्रा पे, अब उनको तो मानना पड़ेगा, वो बंदे ने तो देखा, फ़ोटो खींचा, फ़ोटो खींच के लिखा।
मानना पड़ेगा।
एक मैथिल ब्राह्मण था उससे वो पाठ करवा रहा था। अब मैथिल ब्राह्मण को जानते थे कि मैथिल ब्राह्मण जो है बकरा-वकरा सब खाता है। उसके मुँह पर ही वो बोल देते हैं कि भाई एक बात बता, 10 तो अवतार करा दिए और 10 में से शुरू के जो 3 अवतार हैं, मत्स्य, कूर्म और वराह, इनको तो तुम चट कर जाते हो। <chuckles> उसके मुँह पर बोल दिए कि उसको तो तुम चट कर जाते हो, देवता भी बना के और यहाँ पाठ करवा रहे हो 108 का।
तो सभी दर्शकों से, कॉलर से मेरा अनुरोध है कि शॉर्टकट कुछ नहीं होता है, बहुत अध्ययन करना पड़ता है सच्चाई तक जाने के लिए, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, 10-10, 20-20, 30-30 साल लग जाते हैं।
हुँ, हुँ।
तो भैया शॉर्टकट ना अपनाएं, लगातार निरंतर प्रयासरत रहें, बढ़ते रहें आगे को। जितना Science Journey प्रेरित कर रहे हैं उतने पे संतुष्ट ना हो जाएं, उससे आगे बढ़ें, खोजें, देखें, पढ़ें, तभी सच्चाई तक पहुंच पाएंगे। Thank you very much sir ji.
हाँ जी, हाँ जी, बहुत बढ़िया। ठीक है, देव जी, ओके।